नमस्कार जी, उम्मीद है कि आप सब लोग स्वस्थ होंगे। तो आज हम बात करेंगे एक नई वनस्पति के बारे में जिसका नाम है Apamarg. तो इस Apamarg का आज हम क्षार बनाकर आपको दिखाने वाले हैं कि इसका क्षार किस तरह से तैयार किया जाता है और इसके कौन-कौन से फायदे हैं, इसकी मात्रा क्या है और इसका अनुपान क्या है और किन लोगों को इस Apamarg kshar का यूज नहीं करना चाहिए। तो इस Apamarg kshar बनाने से पहले आपको हम बता दें कि ये Apamarg को हम Latjeera, Unga, chirchita और इसका बॉटनिकल नाम azithan axpara है और ये भारतवर्ष में हर जगह पाया जाता है और इसके पौधा करीब तीन फीट तक की ऊंचाई का हो जाता है और ये रंग भेद में दो प्रकार का होता है, एक सफ़ेद वाला और एक ग्रीन वाला। तो आपको जो उपलब्ध हो आप वो Apamarg ले सकते हैं। इसको उल्टा कांटा भी बोलते हैं। इसके जो बीज हैं वो आपके कपड़े पे चिपक जाते हैं। तो ये साल के बारह मास वैसे देखा जा सकता है, मगर बारिश के बाद ये ज़्यादा उगता है और ये हरा भरा रहता है। मार्ग या Latjeera जब फरवरी या मार्च के महीने में ये पक जाए, इसके फल, तना, बीज सब अच्छे से पक जाए तो आप इसको उखाड़ लें और उखाड़ने के बाद इसको पानी से साफ कर लें और साफ करने के बाद इसको सुखा लें। जब ये अच्छे से सूख जाए इसके छोटे-छोटे आप टुकड़े कर लें और टुकड़े करने के बाद आप इसको किसी पात्र में लोहे के या किसी साफ जगह पर आप कर कर उसमें इसको आग दे दें, इसकी आप भस्म कर लें, इसकी राख कर लें, क्योंकि इसकी राख से ही हमें नमक प्राप्त होगा। तो आप इसकी राख करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखें कि इसको खुले में देना है, इसकी जो आग है ऊपर तक लपटे निकले, आगे फायर हो। इसकी जो भस्म है वो हमें सफ़ेद प्राप्त होनी चाहिए। जितनी सफ़ेद भस्म होगी उसका ही इतना नमक हमें साफ और शुद्ध प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से हम इसकी भस्म कर लेंगे और भस्म करने के बाद इसकी जितनी राख है उतनी ही इसकी राख का चार गुना या छह गुना हम पानी लेंगे और उस पानी में हम इसको भिगो के रख देंगे। जब हम इसको 24 घंटा भिगो के रख देंगे और उस टाइम हम इसको हाथ से मसल भी देते हैं। मसलने के बाद इसको हम 24 घंटा भिगो के रखने के बाद इसको सुबह हम छान लेंगे। जो ऊपर का पानी है बगैर हिलाए उसको हम निकाल लेंगे, जो नीचे हमारी राख बैठी है उसको हम फेंक देते हैं। तो इसको छानने का तरीका वैसे तो यह है कि आप साफ कपड़ा लें सूती और उसमें करीब चार परतें बनाएं और उसको सोलह बार छानें। परंतु हमने आजकल नया तरीका निकाल रखा है कि आप इसके ऊपर से पहले एक बार छान लें, फिर आप कॉटन की बत्ती बनाकर उस कॉटन की बत्ती से इसको किसी परात में या बड़े से तसले में भरकर और उसमें डाल दें और इसकी एक एक बूंद कर कर आप इसको फिल्टर कर लें। फिल्टर के करने के बाद ये बिल्कुल साफ और शुद्ध आपको पानी प्राप्त होता है। फिर आप उस पानी को ले लें और उसको एक कढ़ाई में भर के रख दें। इस इसको दो प्रकार से आप बना सकते हैं, एक तो आप सूर्यतापी और दूसरी अग्नितापी। आज जो हम बता रहे हैं वो जो प्रयोग है वो अग्नितापी का है और सूर्यतापी से हम किस प्रकार क्षार बनाएं उसका वीडियो हमने पहले बना रखा है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां जाके देख सकते हैं। इस पानी को हम किसी लोहे के बर्तन या कढ़ाई में उस पानी को रख देंगे और उसको हम हल्की आंच पे पकने देंगे। हमका जो पानी है, इसका औषांक है या इसका जो वाष्पन है या जो जिसका जलयांश है वो हमें उसको उड़ाना है। तो जब तक ये हमारा इसका जो पानी है या जलयांश है वो उड़ता है तब तक इसके फायदे के बारे में बता दें। तो Apamarg kshar का यूज ज़्यादातर क्षार सूत्र बनाने के लिए हम लोग करते हैं। तो क्षार सूत्र का उपयोग ज़्यादातर पाइल्स, बवासीर या फिस्टुला या कहीं भी शरीर पर कोई भी ग्रंथि है, गांठ है या मस्सा है उसको काटने का उपयोग करते हैं। इस क्षार सूत्र में सुनोही या थूर का दूध लेते हैं, Apamarg kshar लेते हैं और कबूतर या कुटकुटा जिसको हम मुर्गा या मुर्गी कहते हैं उसकी बिट लेते हैं। ये चार चीज़ें लेकर और इस एक धागा लेते हैं, उस धागे पर इसको 21 बार लगाना होता है और सुखाना होता है। तो इसका अलग प्रोसेस है, उसको अलग वीडियो में बताएंगे कि आप क्षार सूत्र कैसे बनाएं। तो उसमें इस Apamarg kshar का यूज किया जाता है। लोगों को खांसी आती है या चेस्ट में कफ जम जाता है तो उन लोगों को भी इस Apamarg kshar की 125 ग्राम की मात्रा में आप शहद के साथ खिला देते हैं तो उसके लंग्स में जो कफ जमे है वो बाहर निकल जाता है और इससे जो सांस लेने में जो रुकावट थी वो भी दूर हो जाती है। इस प्रकार इस क्षार का उपयोग अस्थमा पेशेंट को भी किया जाता है। जो लेटेस्ट अस्थमा वाले हैं जिनको 1-2 साल अस्थमा का हुआ है उसमें Apamarg kshar 125 mg की मात्रा में आप दें तो उनको अस्थमा से मुक्ति मिल जाती है। इसी प्रकार इस क्षार का उपयोग आप जो निमोनिया वाले बच्चे हैं उनको भी कर सकते हैं, खांसी निमोनिया, क्योंकि Apamarg kshar में लेखन का काम करता है और ये जो उष्ण होते हैं इसकी मात्रा भी बहुत कम होती है, इसको ज़्यादा मात्रा में लेना नहीं होता है। और जो मोटे लोग हैं जिनमें फैट जम जाता है उनको पतला करने के लिए आप 125 mg की मात्रा में गुनगुने पानी के साथ या इसको शहद के साथ सेवन करवाएं तो उनका मोटापा कम हो जाता है, मगर इसका उपयोग आपको लगातार करना होता है। ये मूत्रल भी होता है, ये पेशाब की मात्रा को भी बढ़ा देता है। जिन लोगों को किडनी में स्टोन हो जाती है तो आप कलमी सोरा, सोत परपट्टी, मूली क्षार, Apamarg kshar, जवा खार, इनके साथ आप इसका यूज करवाएं तो आपके स्टोन की किडनी भी निकल जाती है। इसी प्रकार स्किन प्रॉब्लम में भी आप Apamarg kshar का उपयोग नारियल के तेल के साथ कर सकते हैं।
यह Apamarg क्षार वात और कफ का शमन करने वाला होता है, उष्ण प्रकृति का होता है और ये शरीर में लेखन का काम करता है। इस प्रकार जो कढ़ाई में जो पानी था वो उड़ चुका है और ये देखो गाढ़ा हो चुका है। तब ये जब गाढ़ा गाढ़ा सा होने लगे तब इस नमक को आप थोड़ी देर चलाने के बाद और निकाल लें। निकालने के बाद आप इसको धूप में सुखाएं। जब अच्छे से ये सूख जाए इसका पाउडर कर कर आप किसी बंद डिब्बे में भर के रख सकते हैं और जब इसकी जरूरत पड़े आप इसका यूज कर सकते हैं। इस Apamarg क्षार की मात्रा आप 125 mg से लेकर 1 ग्राम तक ले सकते हैं। आप इस Apamarg क्षार का उपयोग किसी वैद्य अनुसार करें या जो जड़ी बूटी के जानकार हैं उनके द्वारा आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो इसकी मात्रा का आप विशेष ध्यान रखें। अगर आप इसकी ज़्यादा मात्रा लेते हैं तो आपको उल्टी या दस्त भी हो सकते हैं। वैसे तो अभी तक इसका कोई ऐसा साइड इफेक्ट नहीं मिला है, फिर भी आप इसका ख्याल रखें। और जो गर्भवती महिलाएं हैं, छोटे बच्चे हैं या पेट में किसी भी प्रकार की जख्म है, कोलाइटिस है, तो भी आप इसका यूज ना करवाएं। तो इस प्रकार आप Apamarg क्षार का घर पे बना सकते हैं और इसको यूज में ला सकते हैं। तो आप इस जानकारी को अपने मित्रों और दोस्तों में शेयर करें और ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें। और इस Apamarg क्षार को अगर आप बाजार से लेते हैं तो ये ओरिजिनल नहीं मिलता है। अगर आप हमारे द्वारा इसको परचेज करना चाहते हैं तो हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां जाके कॉल करें और Apamarg क्षार आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो इस Apamarg क्षार बनाने की विधि की महत्वपूर्ण जानकारी यहीं समाप्त करते हैं और हम कल फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद।